आप सभी प्रिय दर्शकों का स्वागत है। जैसा आपको पता है, amazon अपने गेम में सफल होता जा रहा है और यहाँ पर उन्होंने Future Group को निस्तो नाबूद करने का जो पहल की है वो ऑलमोस्ट हो चुका है। दोस्तों, बहुत क्षमा चाहते हैं, हमारा खुद का पोर्टफोलियो काफी गिर चुका है इस स्टॉक में। पर्टिकुलरली एवरेज Price 85 के आसपास है और आज का भाव बयालीस रुपए के आसपास। 50% से भी ज्यादा हमारा पोर्टफोलियो गिर चुका है, जो कि हमारा पोर्टफोलियो साइज का 5% का हमारे पास पोर्टफोलियो साइज है Future Group के स्टॉक्स में, Future Retail and Future lifestyle fashion दोनों मिलाकर। पर अब यहाँ पर जब कोई भी अच्छी खबर ना आने की वजह से, पॉजिटिव न्यूज ना होने की वजह से और साथ ही साथ में सुप्रीम कोर्ट का जो सुनवाई है वो अप्रैल एंड में है सबसे पहली, और ये नहीं है कि अप्रैल एंड में ही उसका रिजल्ट आ जाएगा, कुछ ना कुछ उसमें डिले होंगे, कुछ ना कुछ उसमें डिस्कशन होगा। तो ये एक चैलेंजिंग बात है जो आपको ध्यान रखनी है कि आगे आने वाले समय में थोड़ा सा नम रुख रहेगा। How will Supreme Court act, वो एक इंपॉर्टेंट डिसीजन है। हमारा एपेक्स कोर्ट क्या डिसीजन लेगा इस सिलसिले में, साथ ही साथ में जो एम्प्लॉयज और जो लेंडर की दुर्दशा हो रही है अभी यहाँ पर, उसका कौन जिम्मेदार होगा, ये बहुत बड़ा प्रश्न है। आइए चलकर इसका विश्लेषण करेंगे और अपना व्यू बताएंगे। दोस्तों, अगर आपका पोर्टफोलियो साइज 10 लाख या उससे बड़ा है तो अगले 15 सेकंड दीजिए, अदरवाइज आप अपना पोर्ट कंटिन्यू कर सकते हैं मेन सेक्शन। अगर आप रेगुलर इनकम चाहते हैं Day Trading कर कर, तो आपको चीजों की बारीकियों को समझना होगा और साथ ही साथ में हमने उसके लिए एक आपके लिए वर्कशॉप डिजाइन किया है। 14 दिन का वर्कशॉप है। पहले दिन आपको क्लासरूम स्टाइल में सिखाया जाएगा और बाकी 14 दिन आपको उसका प्रैक्टिकल इंप्लीमेंटेशन किया जाएगा रियल लाइफ एनवायरनमेंट मार्केट में। तो दोनों तरह से हैंड होल्ड कर कर आपको सिखाया जाएगा। अगर इंटरेस्टेड है तो मेल कीजिए, डेडिकेटेड वीडियो दिखाए जाएंगे ताकि आपको एक्सेस मिले पूरा का पूरा अंडरस्टैंडिंग का। पिछले हफ्ते जो हमारी वीकली एक्सपायरी थी उसमें 43,000 का प्रॉफिट हुआ है वन ऑफ our members. तो आप चाहें तो हमारा पोर्टफोलियो मैनेजमेंट सर्विस और इंट्राडे सर्विस को ज्वाइन कर सकते हैं। अगर हम Future Group की बात करें तो अप्रैल 30 एक इंपॉर्टेंट डेट है Future Group के लिए। सुप्रीम कोर्ट की जो सुनवाई होगी उसका डिस्कशन, वहां पर आर्ग्यूमेंट चलेगा और किस तरह से सुप्रीम कोर्ट के जजेस इसका फैसला लेंगे वो एक बहुत इंपॉर्टेंट मुद्दा होगा। उनको यह भी ध्यान रखना है जो सिंगापुर इंटरनेशनल आर्बिट्रेशन कोर्ट का रिजल्ट है वो आएगा तो उसके ऊपर ये क्या निर्णय होगा। यहां पर ये एक बहुत बड़ा चैलेंज हो सकता है आगे आने वाले समय में, जिसके चलते हुए ये स्टॉक एक लॉन्ग टर्म के लिए तो अच्छा स्टॉक रहेगा, बट क्या अभी यहाँ पर कुछ और डाउनफॉल हो सकता है? शायद हाँ। कितना लो जा सकता है ये कोई नहीं बता सकता दोस्तों। Never try to catch a falling knife, जैसे हम हमेशा बोलते हैं। हम यहाँ पर थोड़ी क्वांटिटी में इसको ले रहे हैं। एक तो फाइनेंशियल एंड है, हमारे पास क्वांटिटी ज्यादा नहीं हो सकती है, और दूसरा क्योंकि अभी जब तक इसकी पॉजिटिव न्यूज ना शुरू हो, जो कि एक दो दिन में आने की उम्मीद नहीं है, इसमें भी टाइम लगेगा, तो ये थोड़ा सा चैलेंजिंग रहेगा। जो गिरा है बयालीस रुपए के आसपास, वो हमारे एक्सपेक्टेशन के बियॉन्ड है। हमने इतना फॉल डाउन नहीं उम्मीद किया था कि ये यहाँ पर इतना गिर सकता है। Please consult financial adviser before investing in trading. Reliance help कर रहा है, जितनी भी चाहे उतनी मदद कर रहा है। यहाँ पर जियो के थ्रू ऑर्डर्स आ रहे हैं, नए स्टफ आ रहे हैं उनके स्टोर्स में, ताकि उनका कैश फ्लो पॉजिटिव रहे या जनरेट होता रहे एटलीस्ट। अदरवाइज यहाँ पर ये बहुत बड़ी चैलेंज हो सकता है इस स्टॉक में, क्योंकि अगर कैश जनरेट नहीं करेंगे, अगर ऑपरेशन से कैश फ्लो नहीं होगा, तो यहाँ पर डेप्ट की प्रॉब्लम और ज्यादा बढ़ती जाएगी, और जिसकी वजह से ये स्टॉक फर्दर एक बड़ा चैलेंज प्रस्तुत कर सकता है हमें। देखिए, इस फाइनेंशियल ईयर के लिए हमने जो अपनी लार्ज क्वांटिटी ऑन एवरेज हम 1000 ऑर्डर का प्लेस किया करते थे, वो हमने स्टॉप कर दिया है। वेरी मिनिमल क्वांटिटी हम ले रहे हैं अभी यहाँ पर, क्योंकि ऑडिट चल रहा है तो ज्यादा कैश हम यहाँ पर अभी डिप्लॉय नहीं कर सकते हैं। अपना फाइनेंशियल क्लोजिंग के लिए ट्रेडिंग बहुत मिनिमल हो जाती है हमारी लास्ट के दिन में। आज वैसे भी लास्ट का आखिरी दिन है। अब अगर हम बात करें Future Retail, हमारे पास क्या है, दोनों हमारे पास future retail, future lifestyle fashion है। Future Retail का एवरेज हमारे पास 85 के आसपास है, हमने 95 से इसका एवरेज 85 करके रखा है, रिड्यूस करके, क्योंकि हम एवरेज क्वांटिटीज को बढ़ाते जा रहे हैं अपनी यहाँ पर नीचे के लेवल पर। अब अगर हम NCLT की बात करें, NCLT एक चैलेंज प्रोड्यूस कर सकता है। अगर यहाँ के वेंडर्स जो हैं NCLT पे चले जाएं, तो NCLT ने डील के लिए तो अप्रूव कर दिया है, बट अगर यहाँ पर जो हमारी company की लॉ है उसके अकॉर्डिंगली NCLT में चला गया ये Future Group, तो ये आगे बहुत गिर सकता है स्टॉक यहाँ पर। तो उसका प्रोसेस थोड़ा स्लो रहेगा, और यहाँ पर अभी धीरे-धीरे फुट फॉल जो है वो इंप्रूव हो रहे हैं Future Group में। बिग बाजार में आप जाएं तो थोड़ी चहल-पहल दिखती है, वहां पर मैनेजर से बात करें तो उनकी ट्रेनिंग चल रही है reliance के साथ में। तो ये एक हो सकता है आगे इसको पॉजिटिव मोमेंटम के साथ बढ़िया बने आगे, बट जब तक इसकी पॉजिटिव खबर नहीं आएगी तब तक वो चैलेंज रहेगा। अगर Lendors NCLT में चले जाते हैं तो फिर इसका भाव काफी ज्यादा नीचे गिर सकता है, ये बात आपको समझनी है। ये यहाँ पर फिर उठ के नहीं रहेगा। क्या किया हमने कल के ट्रेड में, उससे पहले हम आपको बताते हैं। देखिए कल वीडियो नहीं बन पाया था तो उसके लिए हमने आपका स्क्रीनशॉट लगा के रखा है। उससे पहले अगर आज बात करें, पहले ही एक मिनट में करीब करीब यहाँ पर 4 लाख हैंड एक्सचेंज हुए हैं शेयर्स, और एक 44 के लेवल से गिरकर ये 4265 का लेवल पहुंच गया है। यहाँ पर हमारे price, एवरेज price के ऑलमोस्ट हाफ लेवल हो गया है, ऑलमोस्ट 50% हमारे पास अभी यहाँ पर लॉस है Future Retail में।
अगर आप चार्ट के बेसिस पर भी देखें तो देखिए 70 का लेवल काफी अच्छा लेवल था, यहाँ पर काफी अच्छा कंसोलिडेशन किया है। अब ये इसका रेजिस्टेंस की तरह से काम करेगा यहाँ पर, और इसने एक स्ट्रेट डायरेक्शन में डाउनफॉल शुरू किया है, जो कि अगर ये ऊपर बढ़ना भी शुरू करता है तो 70 का एक सबसे पहला रेजिस्टेंस रहेगा यहाँ पर टेक्निकल पैरामीटर के बेसिस पर अगर देखा जाए तो। जब तक पूरी पॉजिटिव खबर नहीं आती है तो अगर बढ़ने भी लगता है तो 70 के ऊपर ये जाना बहुत मुश्किल होगा जब तक पूरी पॉजिटिव न्यूज ना आए। reliance इंडस्ट्रीज, reliance इंडस्ट्रीज भी पिछले 6-7 दिनों से काफी प्रेशर में है, 2200 से गिरकर 2000 तक चला गया था, पर अभी यहाँ पर इसने थोड़ा सा बाउंस बैक दिखाना शुरू किया है। देखिए दोस्तों, reliance इंडस्ट्रीज में मल्टीपल बिजनेस है, Future Group का प्राइमरी एक्सपेक्टेशन यह है कि ये यहाँ पर डील होगी तभी ये स्टॉक आगे चलकर ऊपर मल्टी बैगर की तरह से काम करेगा। अब अगर हम कल की ट्रेड की बात करें तो कल हमने दो लॉट्स में खरीदारी की थी और जैसा हमने बताया लॉट हमारे स्मॉल साइज है। अब यहाँ पर नौ बज के थर्टी नाइन मिनट पर हमने फोर्टी फोर नाइनटी फाइव पर बाई किया और उसके बाद जब लोअर सर्किट रहा सारे दिन, शाम को अपनी Intraday ट्रेड क्लोज करने के बाद में 1518 के आसपास हमने अनदर लॉट बाई किया 4485 के आसपास। तो ये हमारी कल की ट्रेड थी। क्षमा चाहते हैं कल वीडियो नहीं बन पाया था इसका, आज इसलिए दिन में बना रहे हैं। और आज की हमने क्या किया, आज लोअर सर्किट में लगा हुआ है, इसीलिए हमने अपनी आज की जो पोजीशन है वो यहाँ पर मॉर्निंग में ही ले ली है। नौ बजकर पैंतीस मिनट पर फोर्टी टू रुपीज सिक्सटी फाइव पैसा पर हमने इस पोजीशन को अपने पास रख लिया है। अगर आपके पास कोई भी क्वेश्चन है तो प्लीज कमेंट बॉक्स में डालिएगा। हमारा व्यू अभी भी बुलिश है, हमारी पोजीशन अभी भी सेम है। और देखिए दोस्तों, कुछ लोगों का कमेंट आ रहा है कि आप 170 का टारगेट कैसे अभी भी सेम मेंटेन कर रहे हैं जब यहाँ भाव जो है 45 के आसपास आ चुका है, कल का भाव 45 के आसपास था। तो आपको एक बात समझाते हैं। देखिए दोस्तों, अगर आप डील में बिलीव करते हैं कि डील होगी तो डील का जो रेशियो होगा सेम है जो ऑलरेडी अनाउंस किया हुआ है और सेवनटीन रुपीज सिक्सटी फाइव पैसे के एफईएल के भाव रहेंगे। तो आप सिंपल मैथमेटिक कैलकुलेशन खुद करके देखिए कि उस रेशियो के अकॉर्डिंगली Future Retail का भाव कितना होना चाहिए। तो ये उसके साथ में प्लस सम एडिशनल वैल्यूएशन के बेसिस पर हमने इसका 170 का टारगेट बताया है आपको। हमारी एवरेज अभी भी 85 है क्योंकि ज्यादा क्वांटिटी नहीं है यहाँ पर, क्वांटिटी बहुत मिनिमल है, इसलिए हमारा एवरेज इज स्टिल मेंटेन। हमारी रिक्वेस्ट, काफी लोगों ने क्वेश्चन पूछा है कि सर क्या Future Retail को बेचना शुरू कर दें। देखिए दोस्तों, अगर आप Future Retail की डील के बारे में बिलीव करते हैं तो ये Future Retail का स्टॉक जैसे हमने होल्ड किया हुआ है, प्लीज कंटिन्यू होल्ड। दोस्तों वीडियो में दी हुई इंफॉर्मेशन अच्छी लगेगी तो एक बार लाइक बटन जरूर दबाना, 1000 से ज्यादा लाइक होने चाहिए इस वीडियो के लिए। और हमारा टारगेट जैसा हमने बोला है Future Retail का आने वाले 3 से 6 महीने के अंदर 170 का टारगेट हम स्टिल मेंटेन कर रहे हैं। और अगर आप हमारी सर्विस पेड सर्विस चाहते हैं तो मेल ड्रॉप कीजिए भवनाधीर number seven at Gmail dot com. जय हिंद जय भारत। आपके लिए 4 वीडियो प्रस्तुत है। बाय।